खूबसूरत परी जैसी होगी, मुझे क्या पता दिलरुबा कैसी होगी। किसी खूबसूरत परी जैसी होगी, मुझे क्या पता दिलरुबा कैसी होगी। ऐ मेरी बेखुदी ये कसम मैंने ली, दिल मेरा कह रहा सारे फासले मिटाना। ओ ओ जान जाना ढूंढे तुझे दीवाना, सपनों में रोज आए आ जिंदगी में आना सनम।
वाह क्या बात है। मंजिलें तो मिल ही जाती हैं, भटकते भटकते ही सही, लेकिन गुमराह तो वो लोग हैं जो अब तक घर से निकले ही नहीं, लेकिन गौरव शर्मा घर से निकल चुके हैं, यानी कि अपनी मंजिल की ओर आगे बढ़ चुके हैं। गौरव शर्मा के बारे में मैं बताना चाहूँगी, गौरव शर्मा वैसे तो मेरे बहुत पुराने दोस्त भी हैं, बहुत पुराने मित्र भी हैं, करनाल का जाना माना चेहरा है। करनाल में तो मुझे नहीं लगता चाहे कोई भी म्यूजिशियन हो, कोई भी सिंगर हो, जो गौरव शर्मा को जानता ना हो। बहुत ही अच्छे गिटारिस्ट भी हैं, बहुत ही अच्छे सिंगिंग भी करते हैं। लेकिन आज आज गौरव शर्मा के घर पहुंचने का कारण क्या रहा? कारण ये रहा कि अभी-अभी ये एक नेशनल चैनल पर गए, जी पंजाबी में गए, अंताक्षरी चैनल में गए, जो कि कल ऑन एयर हो चुका है। कल इनका एपिसोड सामने आया था, जिसके बाद वाहवाही तो ये लूट ही रहे हैं, लेकिन आज IBN24 खास तौर पर गौरव से बात करने के लिए यहाँ पर पहुंचा है। गौरव को जैसे कि मैंने पहले भी कहा कि मैं बहुत लंबे समय से जानती हूँ, कॉलेज में जब मैं थी तो गौरव गाया करते थे और मुझे ऐसा लगता है बहुत सारी लड़कियों का आपने दिल भी जीता हुआ है। और आज भी मैं, मैं मुझे ऐसा लग रहा था यानी कि मैं परफॉर्म करूँ साथ में, मुझे बहुत अच्छा लग रहा था, बहुत ज़्यादा इंजॉय करी थी और शायद जितने भी लोग ये सुन रहे होंगे सभी ने बहुत ज़्यादा एंजॉय किया होगा। गौरव, सबसे पहले तो बहुत बहुत बधाई आपको, क्योंकि टीवी पर आना हर किसी का सपना है।
Thank you so much.
मेरा भी सपना है कि मैं भी कभी एक बड़े प्लेटफॉर्म पर जाऊं, एक बड़ी प्लेटफॉर्म पर जाकर अपना, अपने माँ-बाप का नाम रोशन करूं, और आप तो अपने माँ-बाप का नाम रोशन कर ही रहे हैं।
हाँ जी, हाँ जी। सबसे पहले thank you so much IBN24 को कि जिन्होंने आज वैसे भी नए टैलेंट को मौका देता आता है हमेशा से, और आज भी मुझे अच्छा लग रहा है। और महक का थैंक यू, महक को मैं जानता हूँ बहुत पहले से और आज भी वही एनर्जी है। <laughs> और हाँ, ये बोलना चाहूँगा कि किसी भी पर्सन के अंदर उसके पेरेंट्स का एक हाथ होता है, बहुत बड़ा योगदान होता है। तो मैं अपना सारा करियर अपनी मम्मा को देना चाहूँगा, जिन्होंने मुझे इतना प्रोत्साहित किया इस फील्ड में और काफ़ी मुझे कहा है कि इस फील्ड में आगे बढ़ो और कुछ करो इस फील्ड के अंदर। हाँ जी, पंजाबी में अभी शो में मैं गया हूँ और मास्टर सलीम जी जो कि आज पंजाब का एक लेजेंडरी सिंगर है, उनके साथ परफॉर्म किया मैंने, उनके साथ परफॉर्म करने का मौका मिला मुझे और उन्होंने इतना अप्रिशिएट किया मुझे। और हमारा शो कल टेलीकास्ट हुआ है, बहुत प्यार मिला है मुझे लोगों से और मुझे अपने दोस्त, रिश्तेदार मुझे चाहते हैं, मुझे प्यार करते हैं, सपोर्ट करते हैं और उन्होंने मुझे बहुत सपोर्ट किया है और बहुत मुझे प्यार किया है और सभी मैं थैंक यू बोलना चाहूँगा सभी को।
अच्छा गौरव, हर किसी का लाइफ में रोल मॉडल होता है जिसको लेकर वो बचपन से उसे देखता है, सोचता है कि कभी मैं इसकी तरह बनूंगा या फिर इनसे भी अच्छा बन पाऊँ, ऐसा हर इंसान सोचता है। आपके रोल मॉडल कौन है आपकी ज़िंदगी में जिनसे आप बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए हैं और चाहते हैं कि उन जैसे कभी बने?
सबसे पहले जैसे मैंने बोला कि एक माँ बाप का योगदान बहुत होता है, तो मैं अपनी मम्मा को अपना वो मानता हूँ आइडल। उन्होंने बहुत किया है और बहुत सब, बहुत मतलब स्ट्रगल किया है। शायद उनका स्ट्रगल है कि मैं कुछ शायद कुछ कर पा रहा हूँ, थोड़ा बहुत भी, कुछ भी नहीं कर पा रहा हूँ, बस थोड़ा बहुत जो भी कर पा रहा हूँ सिर्फ अपने मम्मा की वजह से। बाकी रोल मॉडल बहुत सारे हैं ज़िंदगी में जो पल पल इंसान को आगे बढ़ाते हैं। ऐसे मेरे दोस्त हैं, काफ़ी सारे ऐसे मित्र हैं मेरे जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया है, एक मेरे सपोर्टिव हैंड है। और काफ़ी सिंगर्स को मैं सुनता हूँ, सोनू निगम जी को मैं अपना आइडल मानता हूँ, मानता हूँ कि उन जैसा कभी शायद उनके पैर का नाखून भी बन पाऊँ कभी।
कभी बातचीत करने की कोशिश की उनसे?
हाँ जी, आ, मेरा सौभाग्य रहा कि मैं सोनू जी से मिल पाया जब वो राजघराना में आए थे और बहुत मतलब मैं उस दिन मेरी आंखें नम थी जब मैं उनको देख रहा था। उन मेरे पास उनका नंबर भी है, कभी कभी मैं अपने कुछ गाना कुछ गा के उनको भेज देता हूँ तो उनसे कुछ दो चार वर्ड्स मुझे जो अप्रिसिएशन के मिलते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। वो हमेशा मेरे को कहते हैं बेटा आगे बढ़ो, बहुत अच्छा गाते हो आप, तो अच्छा लगता है जब मेरा आइडल।
अच्छा गौरव, हर हर किसी का सपना होता है जो सिंगिंग करते हैं ख़ास तौर पर कि टीवी रियलिटी शो में जाएं। इंडियन आइडल की मैं बात करूं तो बहुत ऐसे कम लोग होते हैं जिनकी सिंगिंग बहुत अच्छी होती है लेकिन इंडियन आइडल तक पहुंच पाते हैं। लेकिन गौरव के बारे में मैं आपको बता दूं कि इंडियन आइडल में भी जा चुके हैं। इंडियन आइडल में जाने का सफ़र कैसे तय किया और जब वहाँ पर पहुँच गए एज अ कंटेस्टेंट आपने खुद को देखा तो कहाँ से कहाँ आप पहुँच गए, कॉन्फिडेंस कहाँ से कहाँ चला गया आपको और कैसा महसूस किया?
बहुत ही अच्छी जर्नी थी वो इंडियन आइडल की मेरी। और मुझे याद है कि 2017 में 18 में जब मुझे कॉल आई कि साइलेंट ऑडिशन है इंडियन आइडल का, और उसमें आई थिंक 50-60 कंटेस्टेंट थे और उस साल के जो सेकंड रनर अप थे खुदा बख्श जी, वो और हम एक ही ग्रुप में थे। अगले ईयर सलमान अली जी मेरे साथ थे जो विनर थे, तो उन लोगों से मिलके मुझे बहुत अच्छा लगा, सीखने को बहुत मिला। तब मेरे को लगा कि यार क्या गाते हैं ये लोग, मुझे भी और मेहनत करनी है और सीखना है। कि जब हम एक फील्ड में उन अपने जैसे लोगों को मिलते हैं तो हमें लगता है कि यार हाँ हम कुछ कर सकते हैं, हमें और सीखना चाहिए। तो मुझे बहुत प्यार मिला। मैंने उस समय भी शो के दौरान जब मैं सिलेक्ट हुआ था टॉप थर्टी में दिल्ली से, तो मैंने सोनू जी का गाना गाया था और रफ़ी साहब को भी मैंने गाने गाए थे वहाँ पे, और कुछ मिमिक्री भी की थी और काफ़ी मुझे प्यार मिला वहाँ से। फिर वहाँ से मैं सिलेक्शन हुई और अच्छा लगा था मेरा, वो बहुत one of the best experience of my life.
गौरव, हम karnal शहर में हैं, हमारे लिए karnal चाहे बहुत बड़ा शहर हो, हम बड़ा प्राउड फील करते हैं karnal के लिए, लेकिन जब हम मुंबई जैसे शहर में जाएं, चंडीगढ़ जाएं, दिल्ली जाएं, बड़े-बड़े शहरों की मैं बात कर रही हूँ, वहाँ पर हमें इस नज़र से देखा जाता है कि ये बड़े छोटे शहर से आए हैं। लेकिन आप उन युवाओं को क्या एक मैसेज देना चाहेंगे कि आप चाहे छोटे शहर से हो, किसी छोटे कस्बे से हो, किसी भी छोटे गाँव से हो, अगर आपके हौसलों में दम है तो आप उड़ान जितनी मर्जी ऊंची भर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही बोला कि अपने में भरोसा होना चाहिए सबसे पहले। आजकल अपने में भरोसा कम होता है और जल्दबाजी बहुत जल्दी होती है कि जल्दी जल्दी मैं कुछ पा लूँ, जल्दी जल्दी मैं कुछ कर लूँ। इस फील्ड में खासकर मैंने देखा है, जैसे एज ए मैं टीचर भी देखता हूँ कि स्टूडेंट्स बोलते हैं कि सर मुझे जल्दी जल्दी करना है, मुझे एल्बम रिलीज़ करनी है। तो मैं चाहता हूँ कि जल्दबाजी ना करें, अपना रियाज पुख्ता करें, अच्छे गुरु का साथ पाएँ और गुरुओं की सेवा करें, माँ बाप की सेवा करें, तो ज़रूर कुछ हो जाएगा इस फील्ड के अंदर, ज़रूर हो जाएगा, मुझे ऐसा लगता है ज़रूर हो जाएगा।
ज़रूर हो जाएगा। गौरव गौरव की माँ यहाँ पर मौजूद है, मैं दिखाना चाहूँगी कि वो यहाँ पर बैठी हैं। गौरव की धर्म पत्नी भी, हाल ही में अभी गौरव की शादी हुई है और मुझे लगता है आपकी पत्नी आपके लिए बहुत ज़्यादा लकी है।
<laughs> बिल्कुल बिल्कुल, ये मैं भी उन्हें बोलता हूँ और मुझे लगता है यस कि जब से उनका आगमन हुआ लाइफ में काफ़ी कुछ बदला है, काफ़ी।
अच्छा गौरव, आपकी माँ तो आपकी रोल मॉडल है, लेकिन आपके जितनी जानकारी मुझे कि आपके फादर इस दुनिया में नहीं है मेरी तरह, तो जब आप किसी भी मुकाम तक पहुँचते हैं आपको एक फीलिंग ऐसी आती होगी कि पापा जहाँ कहीं भी होंगे मुझे देख रहे होंगे और बहुत ज़्यादा खुश होंगे।
<laughs> बिल्कुल, पल पल उनका ख्याल रहता है मुझे दिल में। और
वो क्या चाहते थे कि आप क्या करें लाइफ में?
शायद बहुत जल्दी चले गए, जब उनका साथ मैं चाह रहा था और ज़िंदगी में, तब वो बहुत जल्दी ज़िंदगी से चले गए। लेकिन वो चाहते थे कि कुछ ना कुछ मैं आगे बढ़ूँ, क्योंकि वो खुद भी अच्छा गाते थे। जैसे मम्मा मुझे बताती है, मैंने कभी सुना नहीं है उन्हें, क्योंकि बहुत खो दिया था मैंने उन्हें तो। लेकिन उनका साथ मुझे लगता है, मैं मानता हूँ, मुझे लगता है कि पल पल वो मेरे साथ हैं, मुझे देख रहे हैं, ज़िंदगी की मुसीबतों से मुझे बचा रहे हैं। और मेरी मम्मी ने कभी उनका मुझे मुझे मतलब कमी नहीं खलने दी। आज भी मुझे लगता है कि मेरे मम्मी के रूप में वो हैं मेरे साथ।
तो गौरव, मुझे लगता है आपकी मम्मा से मैं बात करूं एक बार एक छोटा सा सॉन्ग और हो जाए, क्योंकि गिटार आपके पास में है, गिटार आपके साथ है, आप यहाँ पर मौजूद हैं, माहौल एक बार बना हुआ है और मैं चाहूँगी कि आप थोड़ा सा और हमें कुछ सुना दें।
हाँ जी, एक सॉन्ग है मेरा, वन ऑफ my favourite है, मेरे आइडल भी हैं अरिजीत सिंह जी। कल शो पे मैंने यही गाना पहले गाया था, जिस पे सलीम जी ने मुझे बहुत appreciate क्या बात है।
He is one of my favourite singer.
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा, तुझसे जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो।
चैन भी, मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो।
वाह, जैसे अरिजीत सिंह को लोगों ने बहुत ज़्यादा प्यार दिया, मैं चाहूँगी कि गौरव शर्मा को भी आपका प्यार ज़रूर मिलना चाहिए, आपकी ब्लेसिंग ज़रूर मिलनी चाहिए। और गौरव शर्मा के ऊपर जिनका सबसे बड़ा हाथ है, आशीर्वाद वाला हाथ, वो उनकी माँ का है। क्या नाम है आपका, क्या कुछ बताना चाहेंगी? आज बहुत बड़ी अचीवमेंट है बेटे की।
बस यही कहूँगी कि इसको भगवान और तरक्की दे और ऐसा बच्चा सबको दे जैसे मेरे हैं।
ये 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 देखिए, आजकल के हालात देखकर मैं एक बात बोलूंगी, अगर कोई माँ, कोई पिता खुद कहे ना कि मेरे बेटा जैसा बेटा सभी को मिले, तो मुझे लगता है कि बेटे ने कुछ तो कमाई अपनी ज़िंदगी में की है।
बहू भी मेरी ऐसी है। हाँ।
हमारे साथ उनकी धर्म पत्नी भी हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
आपका क्या नाम है, क्या कुछ कहना चाहेंगी आज?
हाँ जी, मैं यही कहना चाहती हूँ, मैं जब से शादी की है तब से यहाँ पे बहुत खुश हूँ और मम्मी जी भी बहुत अच्छी हैं और मतलब जो मेरे हस्बैंड जी हैं वो भी बहुत अच्छे हैं, खुश रखते हैं, सब अच्छे हैं यहाँ पे, मुझे बहुत अच्छा लगा।
बहुत अच्छे हैं, सब अच्छे हैं, सब अच्छे हैं और शायद इसीलिए सब कुछ अच्छा अच्छा आपकी ज़िंदगी में भी हो रहा है और ऐसे ही सब कुछ अच्छा अच्छा चलता रहे। मेरी आप सभी लोगों से यही अपील कि जो भी लोग इस खबर को, इस वीडियो को देख रहे हैं, इसे साथ के साथ ज़रूर शेयर करें। आप देख रहे हैं IBN24, मैं हूं MEHAK SHARMA, Haryana के karnal से आप सभी के साथ लाइव। धन्यवाद।
अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नीचे दिए गए bell icon को जरूर दबाएं ताकि हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक।